गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आज हम आप लोगों को लेकर चलते हैं जनकपुर नेपाल में स्थित जलेश्वर मंदिर। ये जलेश्वर मंदिर नेपाल के भिट्टा मोड़ से लगभग पंद्रह किलोमीटर की दूरी पर है। वहाँ जब आप जाएंगे तो ये रास्ते में एक चौक पड़ेगा और इसके आगे छोटा सा एक मार्केट पड़ेगा और उस मार्केट को पार करके अब हम लोग पहुँच जाएंगे जलेश्वर मंदिर। तो ये है jaleshwar Mahadev Mandir, जहाँ पर पानी के अंदर शिवलिंग विद्यमान है। तो चलेंगे वहाँ पर आपको दर्शन कराएंगे। ये मेन गेट है जलेश्वर मंदिर का और यहाँ पे बाहर आप फूल वगैरह ले सकते हैं भगवान भोलेनाथ को चढ़ाने के लिए। यह जलेश्वर मंदिर है, ये गुंबज वास्तुकला पर बनाया गया है। ये jaleshwar Mahadev Mandir का प्रांगण है। इस प्रांगण में सामने उधर गणेश जी का मंदिर दिख रहा था और ये लक्ष्मी नारायण जी का मंदिर है। इन सब के भी अभी आपको अच्छे से दर्शन कराएंगे। इस मंदिर का ये प्रांगण बहुत ही बड़ा है और इसमें इस साइड आप देखिए, यहाँ हनुमान आराधना है, जहाँ हर मंगलवार को सुंदरकांड वगैरह होता है। बगल में ये त्रिशूल है जहाँ पर धूनी वगैरह रमी हुई है। ये गणेश जी का मंदिर है, इसके भी अभी आपको दर्शन कराएंगे। और ये रहा jaleshwar Mahadev Mandir. ये jaleshwar Mahadev Mandir का जो मेन गेट है वो पश्चिम साइड है। इस तरफ ये पश्चिम साइड, अब हम मेन गेट की तरफ आए हैं। ये इस, इस मंदिर का मेन गेट रहा और इस मेन गेट के सामने भी कई मंदिर है और सामने एक, एक कुंड है जिसको Jaleshwar kund कहा जाता है। इस Jaleshwar kund से ही भक्तगण जल लेकर जलेश्वर महादेव को अर्पित करते हैं। और ये प्रांगण में और भी कई मंदिर है, उसके भी अभी आपको दर्शन कराते हैं। और इसी प्रांगण में ये एक प्राचीन पेड़ है और उसके ठीक सामने यहाँ पर आप देखेंगे तो श्री काल भैरव जी स्थापित हैं, विद्यमान हैं, उनके भी आशीर्वाद प्राप्त कर लेते हैं। जय श्री काल भैरव। और ये बहुत बड़ा पेड़ है, उसके आगे ये एक छोटा सा पार्क भी है, बहुत अच्छा लगता है, काफ़ी हरियाली है यहाँ पर। और इसके बाद हम अब आगे चलते हैं जलेश्वर महादेव मुख्य मंदिर की तरफ। वहाँ पे आते समय एक बड़ा सा घंटा है, इसको भी हम बजा देते हैं। जय भोलेनाथ। अब आगे हम चलते हैं, यहाँ कई दिए रखने के भी स्थान है जहाँ पे आरती वगैरह लोग करके दिया जला देते हैं। और ये नंदी जी हैं, पहले नंदी जी के आशीर्वाद ले लेते हैं। जय नंदी महाराज। और अब हम चलते हैं महादेव जी के दर्शन करने के लिए। यहाँ मेन मंदिर में अब हम लोग जा रहे हैं जलेश्वर महादेव के दर्शन करने। तो लगभग आठ सीढ़ी नीचे उतरकर हम लोग यहाँ पहुँचते हैं। यहाँ पर ये जल भरा हुआ है और इस जल के भी लगभग आठ सीढ़ी नीचे हमारे जो महादेव जी हैं वो चौकोर शिवलिंग के रूप में विद्यमान है। यहाँ के बारे में कथा प्रचलित है कि श्री जगदीश नाथ गिरी जी एक संत थे जो कि कहीं जा रहे थे और रास्ते में यहाँ पर आराम करने के लिए कुछ देर के लिए रुके और शंकर भगवान जी ने स्वयं खुद उनको स्वप्न में ये बताया कि यहाँ पर हमारा एक शिवलिंग है, आप उसे निकालिए और यहाँ पर एक मंदिर का निर्माण करिए। जब जगदीश नाथ जी नींद से जगे तो उन्होंने इस जगह पर खुदाई करके देखा तो वहाँ पर शिवलिंग था और उसके बाद इस भव्य मंदिर का निर्माण कराया गया। ये भी कहा जाता है कि राम सीता जी के विवाह के दौरान इसी मंदिर से मिट्टी ली गई थी। ये मंदिर बहुत ही पुराना है, इसीलिए इसकी मान्यता बहुत ही ज़्यादा है।
यहाँ पर जो आप लोगों को फूल, बेलपत्र और पानी ये सब दिख रहा है, इसकी सफाई नेपाल पुलिस वाले ही करते हैं और इस जल को वो लोग बाल्टी और घड़े वगैरह की सहायता से ही निकालते हैं, क्योंकि ऐसा कहा जाता है कि अगर मोटर लगाकर इस पानी को निकाला जाता है तो वो मोटर ख़राब हो जाता है, हाथ से ही इस जल को निकाला जा सकता है। और उसके बाद फिर धीरे धीरे इसमें पानी भर जाता है अपने आप। अब वो पानी कहाँ से आता है ये भी एक रहस्य है। अच्छा, जहाँ दिख रहा है जल वहाँ से आठ सीढ़ियाँ और नीचे उतरेंगे। जय भोलेनाथ। चलिए अब हम लोग और भी मंदिर के दर्शन कर लेते हैं जो इस प्रांगण में है। सबसे पहले हम लोग चलते हैं ये श्री जगदीश नाथ गिरी जी का, जहाँ पर समाधि स्थल है, वहाँ इसके दर्शन कर लेते हैं जिन्होंने इसकी खोज की। और यहाँ पर ये कुछ देखिए मूर्तियाँ, शिवलिंग, ये सब है। इसी प्रांगण में माँ पार्वती जी का एक बहुत ही सुंदर मंदिर है, उसके भी दर्शन कर लेते हैं। जय माँ पार्वती। ये पार्वती माता के दर्शन कर लीजिए। अब उसके बाद चलते हैं बजरंग बली के दर्शन करने। ये श्री Sankat Mochan Mandir था। और अब हम चलते हैं जंगवासिनी सती माई मंदिर में और सती माई जी के दर्शन करते हैं। जय सती मैया। और यहाँ पर कुछ दुकानें भी हैं जहाँ पर पूजा से संबंधित कई चीज़ें मिलती हैं और वहाँ से भी आप लोग कुछ खरीदारी कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा है यहाँ पर, कई मार्केट है, थोड़ी बहुत बार्गेनिंग है यहाँ पर, वरना लगभग सब सही रेट से मिल जाता है। अब चलते हैं Ganesh Mandir में, जहाँ पहले आपको हमने बताया था। ये देखिए गणेश जी के दर्शन कर लीजिए। जय गणपति नमः। और अब हम लोग चलते हैं श्री Laxmi Narayan mandir की तरफ। यहाँ Laxmi नारायण जी की बहुत ही खूबसूरत मूर्ति है और फ़ोटो में इतना क्लियर दिख नहीं रहा है क्योंकि शीशे का ग्लास लगा है, लेकिन आप जब आप लाइव आएंगे तो बहुत ही सुंदर यहाँ पे लगता है। अब हम लोग चलते हैं श्री त्रिशूली माई मंदिर में, इसको देख लेते हैं, यहाँ पे आपको दर्शन कराते हैं। और ये मंदिर में हम लोग पहुँच गए हैं, लेकिन इस समय इसका गेट बंद है, बाहर से हमको दर्शन करना पड़ेगा। जय माता दी। और अब हम लोग चलते हैं बाहर और ये आ गए हम प्रांगण में। चलिए एक बार फिर से हम लोग jaleshwar महादेव जी का जयकारा लगा लेते हैं। जय भोलेनाथ, हर हर महादेव। वैसे तो इस मंदिर में हमेशा ही भीड़ रहती है, लेकिन महाशिवरात्रि और बसंत पंचमी को यहाँ बहुत भीड़ रहती है। अगर आपको ये महादेव जी का वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।